जे गुरुजी जे गुरुजी कंचन आटी जे गुरुजी सारी संगत को जे गुरुजी जे गुरुजी सौरी सौरी वेरी सौरी कंचन आटी लेट हो गई आज मैं बैठने में पता नहीं क्यों गुरुजी हमेशा ही सेवा देते हैं और हमेशा ही पता नहीं क्यों मेरे साथ परिक्षा हो जाती है गुरुजी की और मैं कैसे गुरुजी कुछ सेवा भी देते हैं और बड़े परिक्षा लेके करवाते हैं और इतनी खुशी होती है जब गुरुजी सेवा देते हैं कि चलो अच्छा है कि गुरुजी ने ऐसा मौका दिया गुरुजी के गुंगान गान मैं आपके साथ और हमने साथ और दो कि साहई को वेट करना पड़ा very very sorry गुरुजी माफ करना गुरुजी सच में गुए सच कि एक बहुत बड़ी पइक पॉइंट है याज में ह्लेक पूजगा lifts को सब्सक्राइब दोर करो चीब जब भुट बहुत बड़ी कमीया दूर करो ने हर जग लेट हो जाती हूं हर यदा वी हर्क लेट हो जाती हूं इतना टाइम होता है, बिल्किन सुबह से, मैं तो कितना ही टाइम था, तीन मेरे बैठना था, फिर भी मैं लेट हो गई, फिर भी पांच साथ मेरे लेट बैठी हूँ, तो गुरुजी प्लीजी में इस कमी को दूर करो, आपने दूर करना है, आप भी बक्षन हारो, आप हमें सब कुछ बख्षते हो, तो मुझे प्लीज टाइम की दाथ बख्षो, और यह जो मेरे उपर से लेट लेती ही, फाली आंटी का लेबल है, प्लीज हटा दो गुरुजी, पहले ही अर्दास, आज सस्तंक से जाते हुए, होती है गुरुजी से अर्दास, याज गुरुजी से पहले ही अर्दास है, कि गुरुजी प्लीज आगे से हर सस्तंक में मुझे टाइम ने बिठाना, पहुंचाना, जहां भी मेरे सस्तंक क्या कहीं पी पहुँचना हो, प्लीज गुरुजी मुझे टाइम, टाइम की बहुत कुछ इंसान खोता है, तो प्लीज गुरुजी और प्यारी संगत से रजट जड़वाया थ् undertale शुक्रांचा कुना की एकलि सारे करते हैं हर पल और तो गुर जिए जो जर्नी है क्यानें वहली हम पहली बार बड़े मंदिर कब गए या हमें गुर्जी के बार में कब पतर लगा तब से गुर्जी हमें तार रहे हैं और हमारी गुर्जी के जर्नी कब स्टार्ट हुई एक पटिकुलर डेट कई संगत बताती है कि इस डेट में पहली बार बड़े मंदिर गए और वह सबस्कुर्द枝 लेकिन, हाँ अतना याद है कि पहले बड़े बन्दिर में किसके साथ गई ती गुरू जी एक बार और किसी मेरी आपको कशी को जरीया मनाते हैं आपको सबस्काराइब दिलिए ALLानर्र इसके बार मेरा कभी उनके साथ बड़े स्क्राइब को पता ही नहीं लगता कौन कौन से अलग जरिये मंते हैं या इसको अकेले चले जाते हैं तो मुझे मैं बड़े वन्दिर के किर्पा से बहुत बार बड़े बंदिर बुलाया है बहुत बार आप तो गिनते भी नहीं कि मैं बड़े मंदिर कितनी बार गई हूँ और कितनी बार, बहुत बार गुरुजी ने बुला यहुँ हर हफ्ते, हफ्ते में दो पर इभी, कैब रही मिली, तीन पर भी, और लोगड़ॉन वे जब बड़ा मंदिर बन था, बाहर कर दक भी बुलाया, और अभी गुरुजी की किरपल से गुरुजी हर मंडे मॉर्णिंग में गुरुजी बुलाते है और बहुत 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 शुक्राना गुरुजी का अनंतम शुक्राना और आज गुरुजी की इतनी ब्लेसिंग्स है हर पल के शुक्राने है तो आज गुरुजी बहुत बारी मौका भी देते हैं अपने साथ बिठाने का अपनी संगत के साथ ससंग शेयर करवाने का गुरुजी का अनंतम शुक्राना आज मेरे को जो ससंग शेयर करने हैं गुरुजी के बहुत सारे ससंग है एक तो गुरुजी का अनंतम शुक्राना जो गुरुजी मुझे हर क्या कि क्या है कि मुझे होया है कर दो ही नियरे न summat गुरुजी मेरे साथ हडवार बना में पणझाण कोई कि हम उकार के गुरुजी के साथ करें गुरुजी ने रहमत बखशी अफ्नी करप बनाई और गुरुजी गुरुजी की बता हमもう पलड से लेकर समस्फिशी नहं प्रश्मावली tuta 30 मेलन्टाइन टे भी गुरी के साथ मिनाया हमने बसंद पंच ठ्रीप गुरी लास्ट лиш यह और उसके लवा गुरुघ जी और रक्षाबंदन निवाली इविन मैंने गुरुजी के साथ दिशेरे वाले फैस्ट्री पे भी गुरुजी ने मुझे बड़े मंदिर बुलाया पंदर अक्टूबर को उसके पाथ 14 अक्टूबर को गुरुजी का साथ करवा चौट में आने का भी मुका मिला गुरुजी के साथ पूरा दिन मतब गुरुजी हला की मना करते हैं कि कोई व्रत नहीं रखो और मेरा कोई ऐसा कोई करवा चौट रखने का कोई सीन बे नहीं होता लेकिन मेरा पता ही नहीं क्यों मन किया कि गुरुजी के लिए व्रत रखती हूं और व्रत क्या रखना मतब सुबे से नही शेयर करना चाहूंगी आपके साथ, क्या हुआ था, उस दिन मैं घर से सोचके गई थी, कि मैं घर से सुबे से कुछ नहीं खाऊंगी, शाम को बड़े मंदिर चाहूंगी, और वहाँ जो लंगर बरशाद मिलेगा, उस वहीं बैटके खाऊंगी, गुरुजी के साथ बैटके तो मेरा व्रत खुलेगा, मुझे ऐसा कोई चान वान देखके नहीं खोलना व्रत और चान क्या ही देखना हो, और गुरुजी उस दिन ऐसा हुआ था, इस बरी आप, संगर जी आपको भी पता है, कि इस बरी चान निकला ही नहीं था, और मेरी तो ऐसे कोई चान वाली और मिलेगा, उस टाइम पे प्रशाहा रहा है वहां बैटके लंगर पर्शाह नहीं हो रहा था, आपको पैकिंग वाला मिल रहा था, आप उसको बहार जाके अपना ग्रामिंग से वां में खाओ, और तो में खाओ, भले जो या रास्ते में खाओ, वह वैसा वाला सस्ट्म तो लेकिन मेरा बहुत मन्त मिला जैसे परिशाद तो मेरा बहुत मन्त था कि मैं यहीं बैटके गुरुजी के साथ बैटके खाके जाओं वहीं पार्किंग में खाके जाओं मेलब गुरुजी के धाम पे ही खाके जाओं तो उस दिन बहुत ही मन्त था और तो मैंने बड़ी को क्षिआ अपकर ईसको ले के जाना है तो मैंने का मेरे मन में था कि नहीं मैं तो घर सोच के आयूंखी हूं और मैंने तो गुरूजी इनको बोला था कि गुरुजी मैंने आपके साथ पैट की व्रत खोलना है तो मैं तो यहीं खाना है मैंने एक बड़ी कोशिश किनी मैं उसको उपन करूँ फिर इतने दिर में अंकल ने मुझे फिर सेवदार अंकल ने बोला कि आँटी नहीं यहां नहीं खाओ कि आपको मना कर अंकल ने मुझे आपको हाम करें कुछ नुक्सान कर सकती है अटाक कर सकती है मैंने चलो जैसे गुरुजी की इच्छा तो मैं जैसे लंगर पर शाद की थाली लेकर खड़ी हो गई होंसे और खुल चुकी थाली फिर मेरे माइन मेरा था कि अब यह खुल तो गई है और मैं इसको कैसे ही लेके चाँगी और मैं यह कैसे भी मैंने का चलो जैसे भी आपसी में में मेट्रो से गई तो मैं जैसे ग्रामीन से वांगे पीछे तरह जाने लगी उससे पहले ऑटो वाला खड़ाता हुए अंकल ने मुझे आवाज मरी आंटी ओर्टो मेरे हाथ में लंगर के लिए नहीं बोल रहे हैं आप बैठके लंगर परशाद कर लो तो शुक्रान है मेरे मालिक का कि गुरुजी ने कैसे वह आटो वाले अंकल की फॉर्म में आके मुझे वहीं ऑटो जो खड़ाता वहीं पार्किंग में महीं ऑटो वाले अंकल ने बोला कि आँटी मेरी अभी स आज और हरवरी आप देते हो लंगर परशाद पाकिंग वैल और हम ले भी चाहते हैं कोई बातनी रास्ते में खाले लेकिन आज बिल्कुल मन है कि बिल्कुल यहीं यहीं खाने आपके साथ बैट के खाने और बहुत अच्छे से आटो में बैट के लंगर परशाद किया तो ऐसे गुरुजी के साथ हर तुषार के ससंग आज गुरुजी ने पता नहीं पिष्टे साल की जितने वे तिहार ते उसके मुझे करवा छॉथ का पृत और बपर वर तो गुरुजी का जो कुरा साल गुरुजी ने हर तिहार पर या तो बड़े मंदिर बुलाया क्या मेनाय गुर्जी ने इस साल भी संगत जी गुरु जी ने सारी त्योहार शुरू से मिनावने शुरू किये 31st night को होता है एक सासंग एक गुरु परिवार के आंटी है बहुत अच्छी आंटी है उनकी वहां हरत्योहार गुरु जी मिनाते हैं गुरु जी अपनी संगत के साब निनमाते हैं तो नियू यर पे 31st को night में गुरु जी ने भुलाया और गुरु जी ना तो उस दिन वहां प कि अब जाना पड़ेगा तो कैसी आंटी ने पापा को बोला कि यह ना आंटी यहीं रुख जाती है तो पापा ने भी बोला कि चलो कोई बात रूख जाती है तो whole night 31st मतलब रात को मुलक जो सुबह होई 1st की और गुरु जी की गद्दी के सामने घर में ही हुई तो शुक् और अभी संगर जी क्या वह था मैं अभी लेटेस जो आपके साथ ससंग शेयर करना चाहूंगी गुरु महराज की किरपा से विसाखी अभी जो निकली है 13th एप्रिल की विसाखी के त्योहार पे मेरा बहुत ही मन था कि गुरु जी के तर विसाखी भी विनानी है जैसे गु त्योहार बनलब गुरु जी की किरपा है कि हर त्योहार वो संगत के साथ मनाते हैं तो विसाखी का भी वहाँ पे ससंग था अभी पहले हलाकि वो बारा को होना था तो वो तो हमारे उपर नहीं हो था गुरु जी की मर्जी होती है कब उन्होंने क्या करवाना है तो बारा का मेरे पास मेसेज आने भी शीरो हो गए कि जो है बस जा रही है विसाकी पर बड़े मंदिर और उसे पहले भी मैं 11 को भी बड़े मंदिर होकर आई थी तो वहाँ देख भी रही थी कि विसाकी की त्यारियां हो रही है टेंड लग रहे हैं और बहुत प्यारी बहुत अच्छा ही कुछ होगा है विसाकी पर तो मेरा मन उस टाइम से लल जा रहा था कि विसाकी पर बड़े मंदिर आना है बट 12 को संगल जी आचाना की कुछ ऐसा हुआ कि मुझे डेली से बहार जाना पड़ गया और मैं डेली से ब सेवा थी। और मुझे ऐसा कुछ नहीं था कि मुझे यहां नहीं तो वहां जाना पड़ा है वो भी गुरुजी की ही एक सेवा थी मुझे वहां जाना पड़ा और संगजी बारा को जिसे मैं नाइट में पहुंची और मैं पूरी रात मिलब अलमुस्ट पूरी रात ही सोच रही थी कि कल बड़े मंदर में कल बहुत तॉरस बनाते हैं तो बहुत ही सोच रहीत थी रात को में आ बूर्ट ताम तक इतने स्वीट और इतने किरपाद हुए जो हमारे मन में हैं वो पूरी करते ही ये करते ही हैं और मेरा सच में बहुत मन था कि विसाकी में मैं एट लीस्ट देखूं मंदिर में कैसे होते हैं मंदिर के दर्शन हो जाए थोड़े से तो हलाकि मुझे था कि साथ में तो लाइब आएगा ही आएगा जो गुर जी के आश्रम पेश्ट पर आता है लेकिन शाम तक मेरा वेट यू नहीं होड़े था मुझे तो गुर जी प्लीज मुझे पहले दर्शन करने हैं कैसे भी करवा हू संगत जी मैंने अचानक से ही अचानक से हलाकि मैं डेली से भार किसी के घर ग एक बज़े मैंने जैसे ही फेस्बुक खुला और गुरुजी के इतनी किर्पा इतनी किर्पा और एक आंटी है वो गुरुजी ने उनको बहुत सेवा देते हैं और उनको क्या ही सेवा दी थी उस इन संगत को जोडने की संगत को दर्शन करवाने की मैंने जैसे ही आपको भी दर्शन गुरुजी के होंगे और आप हम बिल्कुल टी पॉइंट पे पहुंच के हैं और बिल्कुल संगा जी में ती पॉइंट से जो गुरुजी के धाम के दर्शनों ने शिरू हुए शिरू हुए और हला कि आंटी बोड़े थे कि नहीं फोन शायद रखना तो आंटी ने बोला कि शायद फोन रखना पड़ेगा अगर सेवतार अंकल ने मना करा किसी ने देखा और लाउड नहीं होता संगर जी मतलब मन में इतना भाव था कि at least शिवलिंग तक दर्शन हो जे गुरुजी शिवलिंग तक दर्शन करवा देना और वो जैसे ही गाड़ी आंटी की कैमरा चलते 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 टी पॉइंट से अंदर आया और ट्रांसफार्मर के वहां से ऐसे गाड़ी टर्न नहीं और बिस शिवलिंग के ही दर्शन हुए और वो आंटी आउफलाइन हो गई तो शुक्राना है मेरे मालिक का मन में बहुत भावता और बिल्कुल ऐसा नहीं लगा कि में को डेली से बाहर चली गई और मेरा बड़े मंदर में सो गया गुरुजी ने वहां बैटे ही ब्लेस कर दिया बहुत बहुत शुक्राना अनंतम शुक्राना गुरुजी का और गुरुजी के साथ जो मेरा मेरे मन में विश्वास था कि गुरुजी मतलब मैं कहीं पर जा रही हूं मन तो आप में ही है और हलाकि जहां मैं गई थी बहुत दूर गई थी डेली से 6-7 गंटे का डास्ता था और वहां पर इतना कुछ है नहीं गुरुजी का और नाई उनका इतना बहार आना जाना है बट मैं जहां पर गई थी उनकी घर में जो आई हुए थे मैं अपनी भाबी की यहां गई थी उनकी भाबी की मम्मा आई हुए थी वहां पर उन्हों ने जैसे मेरे सा मैंने मुझे देखा मेरे गले में देखा गुरुजी का या उन्हों ने जैसे हमारे वहाँ पे बीना कुछ होते हैं ससंग वगरा और काफी संगत है गुरुजी की मैंने का हाँ फिर उन्हें वोसे पूशन शिरू हुआ कि कैसे होता है डैली में हैं बड़ा मंदेर क्या होते हैं वहाँ पे सुने हैं लंगर प्रिशाद वगरा है तो मैंने भी उनको फिर जहां में तो मौका अच्य होता है क्यों अपने गुरुजी की गुरुजान गाने का तो फिर वह पुशन लगते हैं आप जाते हो लिकशो Monate की किुछचों के बहुता है है विद्य मठें बुलाते है तो शुक्त बहुतार है मेरे माली का तो वहां पे जाके मतलब गुरुज अंगसंग थे, साथ थे और गुरुजी और फिर संगा जी मैं वहाँ जो बारा को गई, वेसाकी तो मैंने वहाँ बना ली, अब मुझे वापसी जो था, मुझे आना था मुझे वापसी वहाँ आना था मंडे को हुए वापस आना था actually में Sunday को वहां किसी ने आना था तो मुझे था कि Sunday को वो आ जेंगे तो मैं Monday को निकलूँगी वहां से कोई वहां पहुंच जेगा तो मैं एकले दिन निकलूँगी लेकिन मेरे एक तरफ मन में वोड़ा था कि Monday अगर मैं यहां से जाऊंगी और मेरा अगर मॉर्णिंग तो फिर पड़ा मंदिर फिर मिस हो जाएगा मंड़े मॉर्णिंग तो मेरे नो मिस होना नी चाहिए में लगला में तो एक आज़त सी पढ़गी है एक आज़त सी क्या गती है कि अभरी मंडे मॉनिंग लेती है और जिसे हुते हैं कि मंडे मिटिंग फिक्स है गुरुजी के साथ сама जाए पर शार मुंडे को मेरा मंदे मॉर्णिक के साथ मैं चलित तो मैं डारेक्ट ही इस्वीटी से अपना चली जाओंगी बड़े मंदिर लेकिन मिस नहीं गरूंगी संगे जी पता ही नहीं कैसे गुर्जी की किरप होई साटरे को ओल ऑफ सटर्ड मॉर्णिंग में कुछ ऐसा ही पता नहीं क्या ही हुआ और मैं सारडे मॉर्णिंग ही महांसे चली पड़ी और संगे जी मैं सारडे मॉर्णिंग दिन में चली बारा एक ब्रे रात को आट नौ बजी आई घर पर आके मैं ने रेस जो रेस किया और मैं इतना रेस किया पूरी सारडे में सोई पुरा संडे सोई में इविन संडेश को कुछ आंटी को प्यारा था कि Monday morning चल रहे हो आप वापी सागयो Monday morning चल रहे हो मैं थाइख मेरी तबबेट ठीक नहीं है मिझे कुछ पता नहीं है अभी मैं कुछ नहीं गह रही और Monday morning फिर वो संगर मुझे मेली भी मंदिर में और मुझे बोला देखके कि आं अनंतम शुक्राना गुरू जी ऐसे ही बुलाते रहें बड़े मंदिर पार बार बुलाते रहें अभी तो Monday बलाते और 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 बुलाते रहें मतलब लंगर परशाद के लिए और हम लोग तो तरस्ती हैं मतलब गुरू जी का लंगर परशाद खाएं और अपनी जो भी संगल जी मैं परशो एक आँटी का सथन्ग सुन रही थी लाइव तो मेरे मन में सथे वह आ रहा था कि मुझे भी अप सथन्ग करना है कशन आइटी ने पहले पी एक बरी बोला था कि आउंटी से संग शेर नी करोगे गुरूजी का तो मैंने का आउंटी थोड़ा सा गुरूजी का हुकम नहीं लग रहा हुए हुझे ना बड़ी कामों में उलशी हुई हैं वही मुझे डेली से बाहर भी जाना था और कुछ और तो मैंने ऐटी को थोड़ा कह로 कि अब थोड़ा मुष्किल है तो इस ग्रटी की इच्छा नहीं है तो मिल टापनाला र्लस मुझे हो थे परलन झाल करने हैं अब मसब ड्यों कि अब या र्ला तो क्ल अग्रश के दिखनाक eina you बाकि जब गुरुजी की इच्छ होगी तब बैठेंगे तो यह आज मेरी एक तो यह विसाकी का ससंग शेयर करना था और दूसर सबसे बड़ा ससंग जो मेरा अभी रीसेंट गुरुजी के साथ गुरुजी की किरपा से जो गुरुजी की महिर हुई है मेरे बद्धे पर और इस पर ही जो गुरुजी ने मुझे बद्धे बक्षा इतना प्यारा बद्धे बक्षा मतना मैं इस बद्धे को लाइफ का बेस्ट बड़े अपना कहूंगी 11 अपरिल सबसे पहले तो यह बद्धे इसलिए ब्लेज रुआ कि यह बद्धे 11 जो अपरिल था वो मंड़े को लेकिन पर पहले बिर मन्डे को आया तो शुक्रा रहे हैं मेरे माली का वो इस ब्लेज़ को गया वो दिन यूंकि वह भोले का दिन था और मंडे के दिन सुबह सुबह सबसे पहले ही हमारा मुझ जो बुलावा होता है बड़े मंदिर का तो वो मैं गई 11th April को मंदे था पिछले मंदे को सबसे पहले गुरु जी ने बड़े मंदिर बुलाया सुबह सुबह शुकृराना मेरे मालिक का जो बड़े की शुरुवात की गुरु जी ने बड़े मंदिर बुलाके मंदे को सुबह सुबह अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी का और संगत जी बर्दे से पहले मतलब मुझे था कि बर्दे कैसे करनाना है या कैसे करना है तो बड़ी confusion हो थी कि इस बर्दे पर क्या करूं पर हमारे जोशें से तो कुछ नहीं होता अलगी मेरा मन था कि मेरा मन क्या था मतलब था कि ये तो थाएगी गुरुजी के साथ मनाना है गुरुजी की संगत के साथ मनाना है मतलब अब तो अब तो कोई friends नहीं है कोई relatives नहीं है जब से गुरुजी के साथ जुड़े है सिफ गुरुजी है और गुरु परिवार है हमारा तो बस मन यही थ कि बदे जो है वो गुरुजी के साथ मनाना है और गुरुजी के परिवार के साथ मनाना है तो अब वो कैसे बनवाना है ये गुरुजी जानेंगे तो संगत जी पहले मैंने ना मेरा एक बड़ी मन में आया कि घर पे ना सरसंग कर लेते हैं गुरुजी का थोड़ी सी संगत के साथ कि वो तो गुरुजी जाने कि गुरुजी को ज़्यादा संगत लानी है या कम संगत लानी है तो गुरुजी एक बरी पहले भी आये थे घर पे September 1 में लास्ट येर वो हमने किया गुरुजी ने नीची पार्किंग में करवाया था जस्तन तो काफी संगत थी उसमें गुरुजी की किरपा से बहुत प्यारी संगत थी और ये तो गुरुजी जानते हैं कि कौन से संगत को गुरुजी ने बुलाना है कैसे बुलाना है मैं literally संगत जी ये सच में बोलूँगी कि ये हमारे हाथ में बिल्कुल नहीं होता कि ये संगत आएगी या वो संगत आएगी ये गुरुजी जानते हैं कि गुरुजी को अपनी कौन जी संगत को लेकर आने है तो जो मेरा पहला जब पहली पर गुरुजी को घर पे बुलाया था हमने सप्टमबर में 19 सप्टमबर को तो संगत जी मैंने जो लिस्ट बनाई थी इसको बुलाना है उसको बुलाना है वो ल गुरु जी जोड़ते हैं अपने हम गुरु परिवार को, तो शुक्राना है मेरे मालिक का, कि संगत में, उस संग में गुरु जी बहुत प्यारी संगत लेकर आये थे, तो इस बरी वही मेरा ना मन ओड़ा था कि मंडे को ना संग रख ले, मतलब संग गुरु जी की आगया हो तो संगत कर लेते हैं घर पे, लेकिन करेंगे इस बरी उपर, तो संगत जी मेरा घर ना उपर थर्ड फ्लोर है, अपर सेकिंड है, तो संगत का चड़ना थोड़ा मुश्किल होते हैं, और कुछ घर के अंदर, समान वगरा पूल जाद है, तो मैंने एक बरी एक सेवा दर आ तो उन्होंने बोला कि बताते हैं या आपके घर में कैसे होगा मतलब स्पेस कम में या मतलब जो भी गुरुजी की रदा नहीं थी, तो मुझे लगा कि गुरुजी हम मुझे तो वद्दे आपके साथ मनाने हैं, मैं कैसे करूंगी, बाकी मैंने छोड़ दी हैं न्यूटल स तो आप दे रहे हो बाकी शाम कैसे बनवानी है, दिन कैसे निकलवाना है गुरुजी यह आप जानो, तो शिकुराना मेरे मालिक का कि मंडे को 11 अपरिल को बद्दे पर वहले गुरुजी ने सुबह सुबह बुलाया बड़े मंदिर, वहां पर संगत जी गुरुजी इतने इतने स्वीट हैं, तो 11 अपरिल को संगत जी पहले क्या हुआ गुरुजी ने इतनी सुनते हैं, संगत जी बहुत बड़ी होते हैं, बहुत चलवाते हैं, मतलब कई बड़ी अंदर बड़े मंदिर में त्यारियों हो रही होती हैं, या कोई फेस्ट्री होता है, तो बस या पार्किंग मेंगरा बाहर तक ही होती है आप जो हमारे यांसे बस जाती है गुरूजी की बस जाती है मंडे मॉनिंग तो उसे एलेविंत अप्रिल को विसाखी की त्यारी हो रही थी तो टी पॉइंट तक बस महुंची और ऐसे लग दो था कि बस को नहीं रोग देंगे और सं कि तियारी हो रही है तो कुछ संगर बुड़े थी कि हो पैदल चाना पड़ेगा कैसे है तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है वैसे गुरुजी बहुत चिलवाते भी अच्छी बात है हम लोग मैं तो कहती है गुरुजी चिलवाएं हम लोग इतने मुटे मुटे हैं थो कुछ और भी पॉल सेली काम था है मैं मार्केट गई और बस मन था कि बढ़ते है कि चलो एक ड्रेस ले लू और वो भी गुरुजी की किरपा से मुझे ड्रेस कैसे मेली गुरुजी का अनंतम शुकराना मार्केट गई और एक ही शॉप पे मुझे लेनी है और हलागी उस करी दो-तीन ड्रेस तो मुझे लग मैंने देखा हो ट्राइरूम तो है नहीं मैंने वह ट्रेस छोड़ दी तो तो शंगर जी मैं बड़ी कंफ्यूज थी और एक ड्रेस मेरे से सामने ही किसी ने ली और उसे उपर से ट्राइ कर लिया और उसको थोड़ी लंबी थी लूज थ बहुत जादा प्यारी लग रही थी अब उसने ले ली और मैं उसे कैसे बोलो कि मुझे देदो मुझे अच्छी लग रही है कि या मुझे पफेक्ट आएगी उनको थोड़ी ओल्टर वाली थी वो मुझे भाबय कह रही कि मैंने का आपको थोड़ी अल्टर बनी पड़ेग तो संगा जी और उस शॉप पे लाइट भी चलेगी फिर तो मैंने बुला चलो गुर जी जैसे आपकी इच्छा अप पुराने कुछ टाल लूँगी और नहीं मिरती तो नहीं मिरती और मैं आगे चेदी की शॉप पे और दो कदम आगे गई तो लाइट वापिस आगे मैं वापिस आई उस शॉप पे तो पता है नहीं और लड़की स्टेल वाही थी और और ड्रिस देख रही थी तो उसे एक ड्रिस इतनी ज्यादा प्यारी लगी बिल्कुल उसके साइस की तो उसने मुझे पता नहीं क्यों अपने भी बोला कि ये बली ड्रेस आपको बहुत प्य प्यारी थी आप ऐसे करो आप ये ड्रेस लेलो मुझे ये जादा ड्रेस प्यारी लग रही है तो मैं ये ले ले थी आप पर अच्छी लगेगी और आपको पर्फेक्ट बैगे आप ये लो तो शुक्राना है मेरे मालिका कि जिस पर दल ला गया था ड्रेस पर वो गुरी न पर्फेक्ट बॉल थी और चल के ज डाना पड़े गा अपैरो सबसद ब्लोट पर आठीपी तो मैं मेरे महिं दंसे आया कि कुरी चल तो मैं लो गए मुझे कोई प्रॉर लॉब्लम ही आम जितना मझे चल वा लो लुए ये लेकिन आए अइड्स बड़ी-बड़ी ग्ड़ी तो जंगे जी बस मन में यही आया था कि गुरुजी चिलवा होगे क्या all of sudden पता नहीं गुरुजी ने कहते हैं वो बस टी पॉइंट से अंदर को मुड़वा दी डारेक गुरुजी की पार्किंग में बत्तब बिल्कुल ट्रांसफर के महाँ पे शिवलिंग के महाँ पे बिल मनंतम शक्राना गुरुजी ऐसे पल-पल फटवर्च सुन लेते हैं और उजिन गुरुजी ने फिर बहुत-बहुत-बहुत प्यारे दर्शन दिये मंदिर में बहुत खुले दर्शन दिये चाय परशाद गुरुजी ने करवाया समूसा परशाद बहुत-बहुत-बहुत- जपा शेटल जिवा के लिए मैं लाइन में लगी शेटल सिवा कि वापसी में टी-पॉइंट में ही मिलनी थी पस तो लाइन में खड़ी हुई है मेरे आगे से मतलब गाणियों पर गाणिया शेटल सिवा आती गई है शंगर बैठते की है तो मैंने का तरोड़ी की मरद्वी रोख के रख रहें रोक के रख रहें गुर्जी का क्या हुकम आज जानी नहीं दे रहें बद्व और फिर मैं बूधिलेट बस पहुंची और सारी संगत मुझे वुड़ती क्या आज बद्वे वाले दिन सारी प्रेसिंग लेनी थी क्या ग गुरू जी शेटल से वही नहीं बेच रहे थे जाने नहीं दे रहे थे तो गुरू जी ने की संगत के साथ गुरू जी की प्यारी संगत ने बहुत अच्छ से ब्रेसिंग्स थी गुरू जी से ब्रेसिंग्स मिली और गुरू जी ने मुझे उस दिन ये वली ये वली ब्रेसि गुर जी के पसे मुझे मिले शुक्राना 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 अनंतम शुक्राना गुर जी का और संगा जी ऐसे और गुर जी उसके बाद सुपह सुपह जैसे गुर जी ने बर्दे पर ऐसे ब्लेस किया बड़े मंदिर बुलाने के बाद वापस आने के बाद गुरुजी ने मेरे मन में जब ससंका नहीं हो पा रहा था तो गुरुजी ने पता निक्व मेरे मन में थोट डाला कि बदे बना तू और संगे जी कैसे गुरुजी ने बदे बनवाया एक blind school है blind care center है तेली में ही है, दो-तिन है और मुझे पता नहीं कैसी गुर्जी ने thought में डाला कि जाके ना उन blind girls के साथ अपना बद्दे बना किया तो मेरा, मैंने मुझे वहाँ का कुछ नहीं पता था सिर्फ मैंने किसी का देखा था किसी cousin का देखा था, उसने अपनी anniversary वहाँ पर मनाई थी, fab में और किसी के मुझे भी सुना था कि है उत्तमनगर की side में blind school और वो वहाँ पर जाके annually, जब उनके पापा का हो था वो कुछ देखर आते हैं, तो सिर्फ सुना था और एक बड़ी किसी का देखा था कोई अपनी wedding anniversary वहाँ पर तो मुझे भी गुरुजी ने पता नहीं किया थौट डाला कि जाके ना बढ़्दे उन blind girls के साथ मना किया तो मैंने कर चलो देखते हैं हलागी मैं पहले उस कभी गई नहीं थी वहाँ देखके मैंने कैसे ही गुरुजी ने मुझे मेरी कजन से उनका number दिलवाया उनके इंचार्ज का number दिलवाया फिर मैंने उन्हें बोला कि मुझे इन girls के साथ अपना बड़्दे बनाना है तो उन्हें बोला आप आ जाओ तो मैं गई उनके साथ बड़्दे बनाने के लिए और मुझे नहीं पता था कि गुरुजी ने क्यूं मुझे उनके साथ बड़्दे बनाने के लिए बोला है गुरुजी महां खुद पैटे होते सक्षाद मेरी महां की इंचार्ज के साथ सिर्फ एक बड़ी फोन पर बात ह हुई थी जब मैंने पूछा था कि वहां यह एक्जाक्ली कहां पड़ते हैं और यह वहां पर कितनी गल्स होती हैं और मुझे कुछ लाना है तो मैं कितनी कौडिटी में लाओं तो सिर्फ इतनी ही बात हुई थी या फिट पहुंचने से पहले जब मैंने लोकेशन के लिए जानने के बाद तो मुझे पता लगा कि गुरुजी जो उनकी चारज अंकल है वो खुद गुरुजी की संगत हैं और गुरुजी भी वहां बैटे हुए थे गुरुजी का सवरूप महां पर धा और मैंने भाँ पहुजी और मैंने वहां पर जैसे केक लेगर गई नुज़ लगए लगा थे गुरुजी तो मतलब गुरुजी की प्रयसन्स में काटने तो गुरुजी का पर पस कुछ है नी यह था मेरे पास सुभे जो मुझे असुब है ब्रेस्टेट मिला था यह था और वैंचन नम्म में रे पहरात है तो वसे बंडर मंद्र के लिए तो वो मैंने इस टेबल पे गुरुजी को विराजा और वहीं केक काटा और जब मैंने वो गुरुजी का विराजा ना जो सवरूप था गाड़ी में रखने वाला तो वहीं पे जो प्लाइन सेंटर में एक थे अंकल मतलब उनकी सूपरवाइजर थे तो उन्होंने एकदम बोला केरें गुरुजी आप गुरुजी को मानते हैं मैंने थे हाँ जी तो यह हो जो मेन आप सबस्क्राइज वहां अब बोला जो जो बहुत बहुत बनते हैं और वहां अब भी बड़े मंदिर हों ने प्र फिर उन से भी गुंगान वहीं शिरू होना शिरू हो गए उन्होंने बताया कि छतरपूर में नहीं कहते हैं उनका जो में इंचार्ज हैं वह दुगरी भी जाते हैं हम भी गए थे अप्रिल में तो वहीं पर मतलब गुरू जी तो हर जग है मुझे तो मतलब लग रहा था कि म मतलब कभी कई नहीं कभी सुना नहीं चीक है गुरू जी ने सेवा बख्षी है कि उनके साथ बनाना है पर मुझे एक बर ही तो लगा जैसे ब्लाइंड गर्सी तो केक्विक कटने के पर जब हम डांस करने लगें तो मैंने एक बर शुक्राना लगा दिया गुरू जी का उन और ना गर्जी का शुक्राना करने दे रहे हैं और ना एश कर बर शुक्राना लगा दो और उसके पर जिस पर टांस करना होगा बो लगा दूगी तो फिर भी पापा ने बोला कि यह लग बोर्ड है न वहीं लगा दे मैंने चलो जैसी गुरू जी की इच्छा लेकिन बाद अफिस नहें इतना बड़ा सबुरु तो इनका शुक्राना शुक्राना अनंतम शुक्राना गुरू जी मुझे अप पता लगा कि आपने मुझे यहां क्यूं खीचा और मेरा सच्छ बंदा कि मैं आपके साथ अपना बद्दे मेरे बद्दे में आप भी शामिल हो तो ससंग नहीं हुआ घर पे तो कोई बात नी बतलब ऐसे गुरुजी ने मुझे मेरा बद्दे ब्लेस किया तो अनंतम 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 शुक्राना गुरुजी का बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी ने इतना अच्छा बद्दे ब्लेस किया और उन लड़कियों के साथ जो बद्द बनाया और उन्होंने जो선wer दी और बहुत बहुत शक्राना बहुत बहुत शक्राना आज भी मेरी उन लड्कियों में से एक अधी लड़ीयों से बात होती है उस लड़कीं कि तो सारी लड़कियों अभी सेवा के बारते हैं GURJ ciao को इसमी को और कि हैसे संब आएप सोगपाया दो सेवा क बड़ी मैं चलते हैं तो शब्रान को मेरे मालका और Nice गुरु परिवार मिलता रहे, बनता रहे, गुरुजी अपनी प्यारी-प्यारी संगत से जोडते रहे, आज सुबह से वो अंकल का कॉल आया, बहुत जादा परशान थी रात को, पुरी रात सो ही नी, सुबह एकदम से कॉल आया कि आपने आज किस टाइम आने है, आने है आप फिर अंकल ने बोला कि आप ऐसा करो हम ना बड़े मंदर चलते हैं, आप मैं मेट्रो पे पीछे से बैट के आउंगा, आप मुझे रास्ते में बता देना, हम बड़े मंदर चलते हैं, तो मैंने का शायद गुरु जी बड़े मंदर बुला रहे हैं, तो शुक्राना है मेरे और बक्षेंगे बस गुरुजी अपने से जोड़े रखें और अपना प्यारा परिवार बनाए रखें शुक्राना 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 अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी अपनी प्यारी परिवार से जोड़े रखना गुरुजी और कुछ नहीं चाहिए कुछ भी आपका नाम चाहिए अपना नाम दे दो भूर शंहों संबर JUST हम आपकी चड़नों से जुड़े रहे और इस परिवार यह Pedro नहीं प्यारा परिवार बना रहे और हम इस परिवार में बनने गुरूर जी बनाएं रहे विवार से जोड़े रहे आपने गुरू परिवार से जोड़े रखे और कोई परिवार नहीं चाहिए सिर्फिक गुरू परिवार चाहिए क्योंकि गुरू परिवार में ही गुरू जी है तो गुरू परिवार में जोड़े रहेंगे तो गुरू जी से अपने आप ही जोड़े रहेंगे तो यह गुरुजी बहुत प्यारा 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 परिवार बख्षे रहें और गुरुजी प्यारिवार बख्षेंगे तो गुरुजी हमें अपने आप मिलेंगे तो बस गुरुजी कहते हैं मंगो नहीं मन्नो और इस पर एक और सस्थंग मुझे याद आ रहे हैं जो मुझे गुर जी कहते हैं मंगो नी मन्नो और यह मैं इसलिए अभी बोल रही हूं कि मैं अभी थोड़ देर पहले ना इक आंटी का कॉल आया था मेहा लगी जिसे लेट हो रही थी मैं कल पूरी राज संगजी मैं सोनी पाई और सुबह थोड़ी से मिरी नीन लग रही थी और मैं अभी एक बज़े ही फाइनली उटके मेंने काम वाम की है तो जो मैं काम वाम करी तो देख आंटी का कॉल आ रहा था संगज कहीं गुरु परि हंप और द्धान लिगिन गिनती ही नहीं है मैं जिस लेके से ऑफ़ेे हुंगी तो धोकितो में काम करी थी तो हो जे गुर्ण बिलकुल आंटी कंजन आंटी शुक्रान है गुरुजी ने शें ने का मुखन दिया है गुरू जी करने काता है पनलां हर पल शुक्रान है और ग तो संगत्बन पाएगा जो गुर्जी के वच्णों पे चलना बहुत मिश्किल है और वही संगत्बन पाएगा जो गुर्जी के वच्णों पे चल पाएगा तो गुर्जी के कुछ वच्ण सुने ही तो सपने होते हैं सिर्फ सुनने के माइने नहीं होते हैं आप गुर्जी के वच्णों पे चलते हैं बहुत साधा माइना है रखते हैं तो गुर्जी के कुछ ही वच्ण को मैं समझ पाई हूं सुने बहुत बारी हैं हर बार सुने हैं लेकिन सिर्फ प्रना सुनना नहीं होता हुँ उन पर अमल करना ही होता है। तो गुरु जी के कई वक्षनों में एक गुरुजी का बिजन है यह मंगो नहीं मनो। यह में को अब मैं इस चीज को मानती हुँ। पूरे ही मांतिए कि गुरुजी से कुछ भी मत मांगो, मांग के संगत्री वो आपके पास टेम्परेरी रहेगी, वो पर्मननट नहीं होगी, मांगी हुई चीज, गुरुजी हमारे बड़े हैं, उन्हें पता है हमारे लिए कौन सी चीज अच्छी है, कौन सी बुरी है, और ह तो हम अगर जिद भी करते हैं, वो हमारे बड़े हैं, हमारे पापा हैं, हम गुरुपा हैं, हमारे गुरु हैं, हमारे रब हैं, और अगर हम कोई चीज उनसे जबसी मांगते हैं, किसी बड़ों से बच्चा एक जबसी कोई चीज मांगते हैं, माबाप पहले तो, अगर माबा चीज तो वह हमाई बाढ़ pH permanent नहीं रहती। तो गुरुजी कहते है मंगो नहीं मननों। आप मान के जो लो आप से विश्वास रको गुरुजी अपन याम देंगे। प्षिबानि वक्षेया हम मीठा बोने हमें अपने वच्णों पर चलवाओ गूरू जी अगर हम हम गूरू जी के वच्णों पर चल गए न संगत जी हम् मुख्या करदो पुरे सिरंडर कर दो मैं घुद भी बोलती हूं कि गुरुजी का सिरंडर कर दो गुरुजी का सिरंडर कर दो संगर जी बहुत मुश्कील है गुरुजी को सिरंडर करना बहुत मुश्कील है मैं बहुत चीज़े संगर जी बोलती हूं गुरुजी है गुरुजी करेंगे गु तो अपर पर शुट करता है शुक्राना है मेरे मालिका कि आगे से हरको भोलता है। आच आपक पर और और रखुछ मेरे साथ मैं इख जिसके लिए अ मेरे इसे को कहा सब एक आपको सब्सक्रास करें पर की भूल इसके सब्सक्राश का सब्सक्राइब करा एक कैसे अब तो तो expressed जाए देट वी जिए उसने भी चुट ते आप दो आपको अपूड ने बतायाrau नोचे ने बताया tena थो सब्सक् Sooτε ने ने समगेंड थो सब मेरे सा घुड़ेटर और दो तो आपको कुछ मेरे मालिक का उसका उसका और गुरूजी को ऑख़ तो थी तो खुड दिखाती है करना मैं सलसंग कर रही थी मंगो नहीं मननो क्योंकि वह आंटी का में पर सभी कॉल आया था आंटी मुसे बात करना चारी था तो मैं आंटी को जली ली बोला आंटी प्लीज थोड़ा सा मैं जल्दी में हूं मेरी सेवा है तीन बेरे अगर बहुत जादा अरजर नहीं है तो हम को शाम को पात करें तो आंटी ने बोला चलो कोई नी मुझे ना बस होड़ा से सवरूप का पूछता था तो मैं ने आंटी बोलो फटवर बोलो कोई नी मैं स्पिकर और ने मैं सासथ काम कर रही हूं आप पूछ रही हो मुझे अच्छा भी लगता कि मैं गुर जी की संगत को अगर मुझे से कुछ बात करना चाड़ी और मैं गुर जी की संगत को बोलूं कि नहीं बात में बात करना नहीं आंटी आप बोलों तो आंटी की ना कुछ करन के थी मुझे ना कोई सवरूप चाहिए गुरूजी का तो मैंने का आंटी बड़े मंदर से मिलेगा के थी मु ऑप तो संगजी इस पर मेरा एक और गुरुजी कि जो सच्वांख करने शेयर करूंगी आपके तार गुरुजी के एक सवरूप मुझे था बना बना धाएं बहुत सवरूप मिले था संउस्छा यह बहुत सर इनल्र सेंस्क बिलते हैं पर जाधा भी लेने नहीं चाहीं कि वह गुरुजी एक मैं भी है नेक में भी आते हैं तो गुरुजी का वेलकी जूट बोल की जैसे बड़े मंदर में पूछते यहां कि आपके पास नहीं है तो आप लो आगर आप जूट बोल के मत लो की नहीं मुझे चाहिए चाहिए तो संगा जी एक नॉर्मल वाला साइस का था मेरे पर सवरूप पहला जो मुझे सवरूप गुरूजी का ससंग दे मिला था तो वो यहाँ पर गुरूजी ने विराजे हो गए थे और उसके पार मेरा मन था कि गुरूजी ना एक थोड़ से बड़े सवरूप में आए और जब से अभी फिछले साल गुरूजी के तर वेलेंटाइन डे मन आया तब से तो मैं गुरूजी के तर डेडन ब्लाग चोले की दिवानी हो गई थी तो मेरा बहुत मन्ता कि गुरूजी डेडन ब्लाग चोले में बड़े वले सवरूप में मेरे घर पे आए बड़े वले स सब्सक्राइए और मेरे गुछ है मैं दो और यहां पर गया । कि अर। गुरुजी संगा जी आप जिस जिद से लेते हैं न वो आपके पूस टेप्रेरी होती है तो वो मुझे मिला सवरूप तो मैं वापिस आ रही थी मेट्रो में और मेट्रो में क्या ही हुआ एक ऐसा कुछ नहीं होता संगा जी कि आपको जो मिले वो आपकी की ब्लेसिंग्स है ब्लेसिंग्स जानी होती हैं तो वो ब्लेसिंग्स मेरे पास से किसी और संगत के लिए ही थी वो मेरी साथ आई मेट्रो तक और एक संगत आंटी का कॉल आया उनकी बेटी के तब बैठ ठीक नहीं थी तो मैंने बला कि इससे बात हो रही थी मैं आनका मेरे मुझे निगे सब्सक्राइグै Isuf अपना को सस्षेम मिला था ये आप अपने वल्ला दे दे दिना प्लेश को अप मैंने क्मुंसे निकल गया कि ब्लेसिंग आ रही है तो आटी कहती क्यों नहीं मैं क्यों दूँ और यह तो मेरी ब्लेसिंग्स नहीं देती मैं नहीं आपके मुझसे निकले आपको देनी पड़े कि मैं चलो जैसी गुर्जी की इस्षा संगे जी वह रेटन ब्लाक चोले में सवरूप घर लेकर आई मैं बहुत कुछ थी और इतनी इसको निहार हूँ उसको देखू उसकी फोटो किची मैंने और डाला स्टेटेस पर की गुर्जी की प्रेसिंग्स में बहुत बहुत साथा कुछ थी मैं और फिर मैं उसको देखते बहुत बड़ा सवरूप था वो पापा ने बोला भी मिलको कि इतने बड़ा सवरूप ले लगाएगी खांपे इसको तो मैंने बोला चलो देखते हैं फिर मैंने उसको फोल्ड करके और अलमीरा में रख दिया उसको जंगत जी और मुझे बहुत दिन उसको टाइमी नहीं म मैंने का हांटी मेरा दो मन उतर गया कि ये तो जाएंगे गुरुजी और अब गुरुजी ने बलवाया था कि ब्लेसिंग उनकी है तो उनको देनी पड़ेगी मैंने का हांटी उनकी ब्लेसिंग्स हैं आप ले जो वो तो इमीजेटली पांश्यन में नीचे आ गई और दो जी वो ब्लेसिंग्स नीचे आ जो मैं को दे दो और मैं डिरारी उनके पस मिनकर ले जो आँटी दी एक भी दर्शिन करनों और आप ले जो पर उनकी ब्लेसिंग्स होंगी कोई बातनी गुरु महाराजरी फिर आएंगे किसी और रूप में आएंगे शायद ये उनकी ब्ले सिंती सिफ गुरु जी ने सरिया बनाया था वहाँ बड़े मंदिर से लाने का और दस दिन में मेरे घर में उस गुरु जी वो रहे और उसके बाद वहाँ जाते ही उन आँटी ने जिनके पास जिनके प्रेसिंग सी उन्होंने जाते ही उनको फ्रेम भी करवाया मैंने उन ल वन्नोंे से पहले ही। गृड़ भूलाया तो बड़े मंदिर में ही उस एल गंडिन फिर नxit मंडिन परनों चव्ड़ कौ ठीयर पर द कि मनदिर few वन्हीं होगा ता, कोव nieuwe की चकर में और वह लाज जीन जो गुरिजः ने इतना बड़ा सवरू ब्रेस्ट किया शुक्राणा मेरे मालिक ये new year की बैसिंग गुरू झी न जो दी थी शवक्राना शुक्राना अनंत्रम चुक्राना और जब संगा जी यह सवरू घर पे आया और मतलब पापा भी इतने खुश उसको देखिया और पापा ने इमिलिटली बोला कि इसको फ्रेम करवा और तब मैं उस ताम पर संगा जी में पर बिल्कुल टाइम नहीं निकर रहा था बट मैं कोई था कि यह डिसेंब तो मैं टेकर ऑची को मैं सिकिण जयनवरी संडे था और पर जाघियं दे चृट तो में लेके नहीं जानाम bırak रहीवाट्य टो में लेकर जाते हो तो मैं encouragement नली चाह चाता नहीं तो अंकल कह रहें कि हाँ गुरुजी तो रेडी है वो तो आपकी घर में इतनी जल्दी आना चाहरे है आप नहीं लेकर जा रहे हैं अंकल मैं आप भी फटा फट घर पहुंच के लेकर आती हूं और मैं जेसी घर आई और पापा भी मुझे बोड़े की फ्रेम गुरुजी को टॉछू को को लेकर आना मैं लेकर आए और गुरुजी और रहीं लोग लेकर आएं अजयstation को लोक्त नहीं है अब हम लोगने के लिए और बड़ा है तो पड़ा भी मतलब बिजली वला चाहिए और ग्रिल करेंगा टुरुल करे साओ को आध नहीं अब ड्रेका और आपाग को फिर यहां विराजा नीचे अच्छी बेट शीट बिचा के और उस सोफे पर विराजा पूरी रात और सुबसुब उठते मेने का पहले बिजली वाले को बुलाने हैं और फिर बिजली वाला आया और यहां गुरुजी को ड्राइंग रोम में इतने बड़े इतने प्यारे लगने यह लो चले में और शुकराणा मेरे मालिख यह लगने ए Queen Ε000 को इस यहा आना था ऐसी आना था और ऐसांट शकरा। तो घुर जी का अनंतम शुक्राना इंठ शुक्राना और घुर जी है ना कि मंगों नहीं मनों मांग के कैसे मांगा था की गुरु new चुल जो बसी गुर तेंच आ है व ? बहुत पयार लगते ओõ जए तो लेकिन गुर तो गुरुजी का अनन्तम शुक्रान है गुरुजी कता है दिल से स्वागत करो और ऐसा नहीं है कि गुरुजी ऐसे चोले में आई या वैसे चोले में बैट कि आए तो अभी मुझे आटी यह क्या थी कि गुरुज महाराज ना बड़े सवरूप में गांटी बड़े मंतर में मिलता हैं बड़ा सवरूप बे मिलता हैं अगर आपके बिस नहीं है तो दे देंगे तो अँटी ने बड़ा सवरूप तो चीक है मुझे ना गदी वे चाहिए गुरुजी तो आंटी ऐसे नहीं होता कि घटी पर बैटे होई चाहिए या क्या पता group जी खड़े हों में आने आज घर पर जैसी में उंका वैलकुम करूं ऐसा नहीं कि गुरुजी जैसे की गर में की कुचे तो की के समस्य पहुत जैसी आती है बहुत पॉलडिशी का हूप में इतना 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 食राइबव साने बहुत जैसी क Aaron all पहाँ जह और गुरुजी इस चोड़े में बैटे हैं और गुरुजी ने इस सवरूप को इतना संगत जी इतना बलेस किया मुझे एक और सम्हार आ रहे है मैं टाइम बहुत जादा ले ती आरही हूँ अभी भी संगत जी मैंने मुझे से बूला गुरुजी हर त्युहार ब् ब्लेस किया इस पोली मैंने घुलाल का और वरोगी को डिलक गाए गुलाल का और दम पता क्यों मुझे पापा ने बोला कि आतु कहीं नहीं चाहेगी शाम को तुम कहीं है इतने यह नहीं क्या हो गया तो नीची पी नीजाएगी साथ वाली अटी खिर पी नहीं जाएगी ने पता हुआ लिए और चीम पापा को क्यों ही मना कर रहे है और संगे जी मैंने सुपर गुलाल का तिलक लगाया और शाम को 3-4 बजे पाप चुट्टी ती कुछ मिलब करना नहीं तेर जय रहे हैं गर में तरह लाड़ में पापा इदर जाए मैं आप तरह उचु। पताई नियुक्त। गुलाल का तिला क्या था उसमें मेरी नजर रहे हैं। साक्षाद गुरुजी के फेस के दर्शन हो रहे हैं तो शुकुराना अनंतम शुकुराना गुरुजी ने ऐसे हूली पे प्लेस किया हूँ तंगे जी आज भी अभी भी गुरुजी का जो गुलाल तिलक है वो लगा हुआ है और मेरा बिल्कुल मन नहीं करता है हला कि गुरुजी का सवरूप साफ करना चाहिए उस पे नया तिलक चंदन करना चाहिए लेकिन मेरा सिरिसली वो जब गुरुजी के तिलक में सवरूप नजर आ रहा है गुरुजी का फेस नजर आ रहा है मेरा बिल्कुल भी क्लीन करने का मन नहीं करता आज भी मैंने उस पे तिलक की है तो उसी के ऊपर ही किये है और उसके ऊपर कहने के बाद मेरे गुरुजी को वह चंदन की है और छुड़ा सा मेरे हाथ मेशों आपट तो मेरे आज मुझे लाल तिलक मेरे गुरुज के शुक्राना शुक्राना अनंतम शुक्राना मेरे मालिक का तो गुरुजी ऐसे ब्लेस करते हैं गुरुजी हर रूप में ब्लेस करते हैं संगा जी एक वह इथा कि गुरुजी जाने गुरुजी कैसे ब्लेस करने हैं कैसे प्लेस करने हैं और अभी संगा जी पता नहीं गुर जभ भी आ रहे है यह कहते है जोली मीं का जोले SJben टीजिए होते ह्म मुझे में सुने यालो चोले में है एक गुरu का झार है जोलो कोलर सारा होसे उसे केते हैं गुरू जी का पिटा गृजी आझ मुझे सकत्राफ समय गुरू ज्राय ड्नी इसलों ब्लाक लेट का उनका स्टॉल है तो ये गुरुजी ये बर्दे ब्लेसिंग जो मुझे मुली है इसमें भी गुरुजी रॉकस्टार चोले में है मेरे गले में ये जो छोटा सा है गुरुजी का लॉकेट इसमें भी गुरुजी रॉकस्टार वाले चोले में है और इससे पहल डुग्री में भी जो मुझे blessing मिली बस में ऐसा मिला है इसे थोड़ा छोटा था उसमें भी गुरुजी ऐसे ही Rockstar चोले में थे तो मैंने जब वो ये मेरे already था बस में डुग्री से आते हुए ये भी मेरे बस में गले में था ये छोटे वाला भी था और जो इसके बीच इसे छोटा मुझे माला सवरुप मिला वो मैंने जब डाला और मैंने देखा एक दो तीन तीनों ही गुरुजी Rockstar में मतलब ये already छोटे थे ये बड़ा जो माला सवरुप उसमें भी मेरे गुरुजी Rockstar चोले में और इसके बीच की इसे छोटा छोटा थोड़ा माला सवरुप मिला उसमें भी गुरुजी Rockstar में और ये मुझे अभी जो बर्दे की ब्रेसिंग्स में इसमें भी देखां संगत जी गुरुजी Rockstar चोले में मुझे समय नहीं संगती मुझे गुरुजी मुझे प्रीज संगती मेरी ये रिक्वेस्ट है गुरुजी कि संगत किसे भी संगत को पता हूँ कि ये कुछ पर्टिकलर ऐसा होता है गुरुजी को ब्रेस करने का कि गुरुजी मुझे Rockstar चोले में क्यों ब्रेस कर रहे हैं तो प्रीज संगती मुझे प्रीज बताना कि गुरु महराज क्या चाहते है मुझे Rockstar चोले में आंकर क्या कहना चाहते है तो संगती प्रीज मुझे बताना कि गुरुजी क्या मर्जी है गुरुजी ब्लेस तो कर रहे हैं गुरुजी हर पल ब्लेस करते हैं, हर रूप में ब्लेस करते हैं, चाहे गुरुजी येलो चोले में आए, चाहे गुरुजी ब्लू चोले में आए, चाहे गुरुजी तीन फेसे वाले जो गुरुजी के सब रूप में वैसे आए, गुरुजी हर रूप में ब्लेस करते हैं, अपनी हर संगत को गुरुजी अलग-अलग तरीक से ब्रेस करते हैं संगत जी यह बहुत टूर है हमें किसी को देखके कभी भी नहीं बोला चाहिए कि वो आंटी को ऐसा क्यों है उन आंटी को बड़ी माला सवरूप क्यों मिली हुई है या उनकी इतने सारे ब्रेस्टेट उन हमारे पास क्यों है या उनकी मन करम है और गुरुजी सबकी करश्ट करम खट्वाते हैं और कैसे लिए तो गौरो जी जानते हैं और अगर निम्बु की सगते में तो बेटे झाया हुआ किकट पाते हैं और निम्बू की तर निचोड़ते भी हैं तो शुक्राना है मेरे मालिक को मालिक का कि अगर वो निम्बू की तर निचोड़ेंगे नहीं तो हम मालिक को याद भी कैसे कह देंगे तो शुक्राना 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 मेरे मालिक वहम में मत चाओ आंटी जी पस ब्रेसिंग लो शुक्राना है मेरे मालिक अंज्री आटी मैं बिल्कुल वहमों से दूर पूरी कोशिश करती हूं में को कोई वहम नहीं है में को ऐसा कुछ नहीं है में को एक सिफ मैं थोड़ा सा मन में आरा था कि ऐसा कुछ है कुछ गुरुजी की कुछ special इच्छ है कि यही blessing मेरे पस क्यों आ रही है मतलब आ रही गया तो मैंने ऐसे बोला हो कि मुझे दूसरा चाहिए मैंने बिल्कुल नहीं बोला गुरुजी की blessings राकों पर हैं शुक्रान है कि गुरुजी जो भी दे रहे हैं और बहुत-बहुत शुक्रान है मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा कि मेरे पास अल्रड़ी है यह तो मैं यह वाप गुरुजी बस अपनी चड़नों में लगाई रखे और ऐसी गुनगान गवाते रहें और संगल जी भूल चुप गलती जो भी हुई हो माफ करना गुरुजी माफ करना बच्छी हूँ और गुरुजी से अरदास है बस गुरुजी अपने चड़नों में जोडे रखना और परिवार में जुड़े रखना और ऐसी अपने बड़े बंदर बुलाते रहना और अपने दर्शन देते रहना गुरुजी सबको ब्लेस करना सबको स्वास्ते बख्षना गुरुजी सबके घर रहना सबको सब पे महरो वाला हाथ रखना गुरुजी सबको ब्लेस करना पेरी संगत जुड़ी रहें और गुरू जी बस आप आप हमारा हाथ में छोड़ना गुरू जी बस गुरू जी आप बस गुरू जी आप हमारा हाथ में छोड़ना अगर आप आप नहीं छोड़ोगे ना बस हम तो तर जाएंगे बस गुरू जी आप हमारा हाथ पकड़े के लिए ससंग शेयर करने के लिए अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी शुक्राना मेरे माले शुक्राना इस पेश का जो गुरुजी ने बख्षे है ससंग शेयर करने के लिए शुक्राना शुक्राना अनंतम शुक्राना कंचनांटी का बहुत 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 शुक्राना ज जे गुरुजी, जे गुरुजी, सारी संगत को शुक्राना, गुरुजी का, अनंतम, अनंतम शुक्राना, जे गुरुजी, जे गुरुजी, शुक्राना, शुक्राना, भूल चुक गलतियां, माफ करना, गुरुजी, जे गुरुजी.